बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। Pakistan के निज़ाम अदल के सबसे बड़े ऐवान में इस वक्त हलचल मची हुई है और 24 घंटों के अंदर अंदर दूसरा बड़ा इस्तीफ़ा आ गया, यानी मुस्तकबिल के chief justice justice Ijazul Ahsan भी मुस्ताफ़ी होके रवाना हो गए। ये इस वक्त जो कुछ Supreme Court में हो रहा है बहुत ही अलार्मिंग सिचुएशन है। एक के बाद दूसरा इस्तीफ़ा और अब ये इतलात है कि शायद तीसरा इस्तीफ़ा भी आ सकता है। जस्टिस बंदियाल के साथी एक एक करके अब मुस्ताफ़ी हो रहे हैं और ये शुरुआत हुई जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के कल दिए गए इस्तीफ़े के बाद, जिसे आज मंजूर किया गया था और उसकी मुखालफत करने वाले, यानी उनके सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में होने वाली कार्रवाई की मुखालफत करने वाले Justice Ijazul Ahsan, जिन्होंने चंद महीने के बाद चीफ जस्टिस Pakistan बनना था, या यूँ समझ लीजिए कि तमाम जजेस में काजी फ़ाइज़ ईसा के बाद दूसरे नंबर पर थे, वो भी मुस्ताफ़ी हो गए। और बहुत सारे लोग अब ये जिक्र करना शुरू हो गए कि क्या जस्टिस मुनीब अख्तर वो भी मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं, क्या वो भी रिज़ाइन करने जा रहे हैं। बहुत सारी आईब्रोज इस वक्त रेज़ हो रही हैं। बहरहाल इस वक्त जो कुछ हो रहा है अदालती निज़ाम में वो बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है और इसको शायद बहुत जल्द हल होने की ज़रूरत है। आज और भी बहुत सारी खबरें हैं, लेकिन इस वक्त टेलीविज़न चैनल्स की ये मेन स्टोरी है। इसके साथ साथ ये व्लॉग मैं इसलिए भी थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ क्योंकि थोड़ा स्टैंड बाई पर रखा गया है कि एक बहुत अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस कुछ देर में होने जा रही है Barrister Gohar की। इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि आज ही वो टिकटों की तकसीम का ऐलान करेंगे। Pakistan Tehrek e Insaf की टिकटें फ़ाइनल कर ली गई हैं। आज उनकी जेल में मुलाकात हुई Imran Khan साहब के साथ और ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। तो आज कुछ ही देर में ये ऐलान मुतवक्के है। उसके ऊपर जब ये हो जाएगा तो मैं आपको अलग अपडेट कर दूंगा। और भी बहुत सारी खबरें टाइमलाइन के ऊपर हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी बात करनी है बल्ले की सूरत हाल के हवाले से, जो बहुत ही दिलचस्प हो चुकी है। ना सिर्फ दिलचस्प बल्कि अफसोसनाक हो चुकी है। ये जमहूरी मुल्क और इस जमहूरी मुल्क में इलेक्शन में अब सिर्फ 28 दिन का वक्त बाकी है। टिकटें जमा कराने के लिए ये आखिरी 24 घंटे बाकी है। सिर्फ आखिरी 24 घंटे के बाद डेडलाइन ख़त्म हो रही है और एक ऐसे वक्त में इस मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का जो बल्ले का निशान है, जो साइन है, मजाक बना के रख दिया गया है। एक अदालत का फ़ैसला नहीं माना जा रहा, बार बार दिए गए फ़ैसले नहीं माने जा रहे और फिर मामला चला गया अब Supreme Court में। बेंच बन गया है। बहुत ही दिलचस्प सूरत हाल मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये बेंच ना सिर्फ Supreme Court में बना है बल्कि हाई कोर्ट में भी बना है। और अदलिया किस तरह से पिस के रह गई इन सारे मामलात में, वो ये कि Supreme Court कल टेकअप करने जा रही है इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त को कि जनाब उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट का फ़ैसला नहीं माना। ये पहली बार नहीं है। Supreme Court का इंतखाबात के हवाले से फ़ैसला नहीं माना था, ये तो फिर बल्ले के निशान के हवाले से है। तो इसमें अदालतों को ख़ुद सोचना होगा कि ऐसी दरख्वास्तों को इंटरटेन करने से पहले काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को ये तो पूछना चाहिए कि जो हाई कोर्ट का ऑर्डर था उसके ऊपर अमल दरामद कहाँ पे है।
जब तक Supreme Court हाई कोर्ट का ऑर्डर नल एंड वाइड करार ना दे दे तब तक इलेक्शन कमीशन पाबंद है हाई कोर्ट के फैसलों के ऊपर अमल दरामद का। पहले भी नहीं किया था, जब बल्ला बहाल किया था उस टाइम भी कहा कि हमें तो सुना ही नहीं गया। अब एक बार फिर पेशावर हाई कोर्ट का हुक्म नज़रअंदाज किया गया। ये मुसलसल दूसरी बार इस मुल्क की एक बड़ी अदालत आपको कह रही है कि आप बल्ले के निशान का जो सर्टिफिकेट है उसे वेबसाइट के ऊपर जारी करें, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ कि जनाब हम Supreme Court में इसको चैलेंज करने जा रहे हैं और Supreme Court में इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त जाती नहीं है तो नंबर लग जाता है, जाती नहीं है, वो भी मूड बनाते नहीं है तो पता चलता है इधर दरख्वास्त ठक दायर हुई, उधर नंबर लग गया। लेकिन बहरहाल ये अदालत की आ, क्या वो क्या कहते हैं, उनका दायरा इख्तियार है, वो जिस केस को मर्ज़ी फिक्स करे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अब की बार जो है ये काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब का ये सबसे बड़ा टेस्ट केस है। ये पिछले जितने भी केसेस हुए बशमूल मिलिट्री ट्रायल के हवाले से या और जितने केसेस, ये सबसे बड़ा और सबसे इम्पॉर्टेंट केस होगा, यानी जिसको टेस्ट केस कहा जा सकता है कि सबको जब पता चल रहा है कि इलेक्शन कमीशन एक पार्टी को टारगेट कर रहा है, मतलब एक बार फिर इलेक्शन कमीशन बहसीत इदारा बल्ले का निशान हथियाने पर बज़िद नज़र आ रहा है। जिस जिसका काम है इलेक्शन कराना, वो इलेक्शन लड़ने वाली जमात के साथ लड़ने बैठ गया है और वो किसी सूरत नहीं चाहते कि जनाब ये आ, इनको बल्ले का निशान मिले और इलेक्शन हो, तो वो किस तरह से इलेक्शन की क्रेडिबिलिटी को मनवा पाएंगे। बहरहाल अब जो सबसे इंटरेस्टिंग मामला है वो ये कि Supreme Court में तीन रुकनी बेंच बन गया है इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त को एंटरटेन करने के लिए, और इधर Pakistan Tehrek e Insaf तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर चुकी है इलेक्शन कमीशन के ख़िलाफ़, और वो पेशावर हाई कोर्ट में आज उन्होंने पिटीशन डाल दी कि जनाब आपके पहली बार भी हुक्म के ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ और अब 24 घंटे गुजर गए, स्टिल आपके हुक्म के ऊपर अमल दरामद नहीं किया इलेक्शन कमीशन ने, लिहाजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत जितने मेंबरान हैं उनके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। अब मसला ये है यहाँ पे, अच्छा वहाँ पर भी दो रुकनी बेंच बन गया है, Supreme Court में तीन रुकनी बेंच बना है और यहाँ पेशावर हाई कोर्ट में दो रुकनी बेंच बना है, और दोनों के दोनों कल केस की समाअत करने जा रहे हैं कि बल्ला मिलना है नहीं मिलना ये Supreme Court ने फैसला करना है, और तौहीन अदालत की कार्रवाई बनती है नहीं बनती ये पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला करना है। तो मेरा ख्याल है अदालतों को इस मामले को देखना चाहिए कि हमारे अहकामात के ऊपर अमल दरामद नहीं हो रहा, कम अज़ कम उसके ऊपर स्टैंड लेना चाहिए। अच्छा, यहाँ पर दिलचस्प बात यह है कि इलेक्शन कमीशन को अब डर कोई नहीं है कि जनाब अगर हम ज़रा सा पीछे हटे या हमें हटाया गया तो फिर करा ले इलेक्शन, फिर कैसे इलेक्शन होगा, फिर कैसे ये मामला चलेगा। इसलिए अब वो उस मामले तक चला गया है बहैसियत इदारा के उनको कोई वो डर ही नहीं है कि क्या हमारे ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई, या वो अपने आप को शायद कानून से बालातर समझने बैठ गए हैं कि जनाब कोई कानून उनके ऊपर अमल दरामद नहीं, उनकी एक ज़रा सी दरख्वास्त के ऊपर पूरा Supreme Court जनाब तैयार बैठा है उनकी सुनवाई के लिए, उनके वकला जाते हैं, जिस तरह से वो केस प्रोसीड करते हैं, गलत बयानियाँ भी कर लेते हैं Supreme Court में, कोई उनको नहीं पूछता। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ये सबसे बड़ा टेस्ट केस होगा और कोई कितना भी अगेंस्ट चला जाए एक पार्टी के, ये बल्ले का निशान लेना और पूरे एक इलेक्शन प्रोसेस से बाहर कर देना एक पार्टी को, मेरा नहीं ख्याल कि Supreme Court इसको इंडोर्स करेगी। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि ना उन्हें करना चाहिए ना शायद वो करेंगे, बट जिस किस्म के फैसले आ रहे हैं और जो ट्रेल चलती आ रही है उसमें सब चीज़ें जो है वो क्या कहते हैं अनएक्सपेक्टेड तरीके से हो रही है और होने को कुछ भी हो सकता है। आज वो PTI के लोग गए इलेक्शन कमीशन में रिटन एप्लीकेशन लेके कि जनाब ये हाई कोर्ट का ऑर्डर है और ये हमारी दरख्वास्त है, बराए मेहरबानी बल्ले का निशान बहाल करें, लेकिन अभी तक उसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं हुआ और ना इलेक्शन कमीशन का मोड लग रहा है अमल दरामद करने का। और फिलहाल जो सिचुएशन नज़र आ रही है वो यही कि इलेक्शन कमीशन शायद बहसीत इदारा ये फ़ैसला कर बैठा है कि वो किसी तौर PTI को इलेक्शन में नहीं आने देगा बल्ले के साथ। तो देखते हैं क्या होता है, इदारे इनसे भी ऊपर हैं, अब वो अपनी रिट कैसे मनवाते हैं या क्या वो फैसले देते हैं उसके ऊपर पूरे मुल्क की नज़रें रहेंगी। लेकिन अभी इस वक्त जिसके ऊपर नज़रें हैं वो है PTI के मरकज़ी सेक्रेटेरिएट की तरफ, जहां से कुछ देर बाद PTI की टिकटों की तकसीम का ऐलान होने वाला है। Barrister Gohar Imran Khan साहब से मिले और तमाम कैंडिडेट्स जो हैं वो फाइनल कर लिए गए हैं। और अच्छी बात यह है कि PTI के पास हर हलके में खड़ा करने के लिए उम्मीदवार मौजूद हैं और वो अपनी इंतखाबी मुहिम लॉन्च करने जा रहे हैं। ग्राउंड के ऊपर वो कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर और ग्लोबली वो इसको किसी ना किसी तरीके से लेके आगे बढ़ना चाहते हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के ताउन से। तो मुल्क गिर एक नेशनल कैंपेन जो है PTI उसको शुरू करने का इरादा रखती है। अभी मुशावरती अमल जारी भी है, लेकिन तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ किए जाएंगे बशमूल टिकटॉक। और गुज़िश्ता रात उन्होंने कोई अपनी सर्विस टेस्ट की है कि टिकटॉक के ऊपर हम लाइव जाएँ तो कितने बड़े पैमाने पर हम ऑडियंस को इंगेज कर सकते हैं। और मेरा ख्याल है कि अगला जलसा शायद ऑनलाइन जो हुआ है वो यूट्यूब और फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के साथ साथ टिकटॉक के ऊपर भी हो। तो देखते हैं कि PTI इन टूल्स को कैसे इस्तेमाल करते हैं। एक खबर PTI के कैंप से भी आई है, गुज़िश्ता रात उन्होंने अपनी टिकटों की तकसीम का ऐलान कर दिया और इस ऐलान के साथ ही काफ़ी जो पी पीएमएलएन के लोग हैं नाराज़ दिखाई दिए। ऐसा लग रहा है कि जो उनके वफ़ादार जानिसार और मियाँ साहब के नारे लगाने वाले लोग थे जिन्होंने काफ़ी कुर्बानी दी, जो नाअहल भी हुए और पता नहीं क्या क्या कुछ, उनको नज़रअंदाज करके जो तगड़ी असामियाँ थीं और रजीम चेंज के जो एक तरह से इन पार्टी के लिए सहूलतकार बने उनको ज़्यादा टिकटें मिली हैं और सीट एडजस्टमेंट जो है वो की गई है। तो बैसाखियों के सहारे एक पूरा सेटअप जो है वो खड़ा किया जा रहा है इलेक्शन लड़ने के लिए पी एम एल एन की तरफ से। लेकिन दूसरी तरफ PTI, उनके पास एक एक हलके में ज़ायद उम्मीदवार भी हैं, ऑल दो कि जो एक ट्रेल रही कागजात नामजदगी मुस्तरद करने से लेके फिर एपलेट ट्रिब्यूनल और फिर हाई कोर्ट तक गए, तो काफ़ी हद तक वापस गेन किया PTI ने। तो अब Imran Khan ने चूँकि टिकटों की मंजूरी भी दे दी है, तो देखते हैं कि कौन कौन से नए नाम सामने आते हैं। इसमें बड़ा ज़रूरी है कि ऐसे लोगों को भी सामने लाया जाए जो वफ़ादारी की एक मिसाल बन के सामने आए हों इस मुश्किल हालात में, चाहे वो निचले लेवल का कोई वर्कर ही क्यों ना हो, फिफ्थ सिक्स्थ टीयर का कोई वर्कर हो या फिर सेकंड थर्ड टीयर की लीडरशिप में से कोई, लेकिन टिकट कम अज़ कम उन लोगों को, उन नौजवानों को या उन अफराद को मिलना चाहिए जो पार्टी के इस मुश्किल वक्त में साथ खड़े रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ ऐसे लोगों की भी ज़रूरत है जो पार्टी को आगे लेके चल सके, जो पार्टी के नज़रिए को आगे लेके बढ़ सके और इस सिस्टम को समझने की सलाहियत रखते हों और मेंटली इतने स्ट्रांग हों कि Imran Khan के उस नज़रिए को या उस सोच को मैच कर सकें जो वो लेके आगे बढ़ना चाहते हैं Pakistan की तरक्की के हवाले से। अच्छा जी, और जाते जाते एक ख़बर जो मैंने सुबह में डिस्कस की थी, Cipher Trial जो कालअदम करार दिया आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जो 14 दिसंबर से ऑनवर्ड सारी कार्रवाई थी Cipher Trial की, वो सारी की सारी कालअदम करार दे दी गई है। उसका अब तहरीरी फ़ैसला भी जारी कर दिया है अदालत ने, और अदालत ने अपने इस फैसले में लिखा कि जो हुकूमती मुआवन है यानी अटॉर्नी जनरल हैं, वो ख़ुद ये तस्लीम कर रहे हैं कि 14 दिसंबर के बाद की जो कार्रवाई है वो दुरुस्त नहीं थी। ये पहली बार नहीं हुआ, दूसरी बार अदालत के अहकामात आए कि ये ट्रायल ठीक तरीके से नहीं चलाया जा रहा। जो Imran Khan के फैमिली मेम्बरान हैं या जो लीगल टीम है वो ये समझते हैं कि अगर एक जज साहब बार बार इस तरीके की कार्रवाई कर रहे हैं जिसको अदालत ये समझती है कि वो दुरुस्ती नहीं है, तो उन जज साहब से उन्हें इंसाफ होता शायद नज़र ना आए, तो इसलिए वो उन जज साहब की भी तब्दीली के लिए कोई बाज़ाब्ता दरख्वास्त दायर करने का इरादा रखते हैं। इस हवाले से मुशावरती अमल जारी है और अगर जज साहब तमाम के तमाम हुकूमती अहकामात को मद्देनज़र रखते हुए ट्रायल चलाएंगे तो फिर उसके ऊपर क्वेश्चन ज़रूर उठेंगे। अगर उसके ऊपर बात करने वालों को सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई का भी एक ख़दशा रहेगा तो फिर उस ट्रायल के ऊपर सवालात ज़रूर उठेंगे। तो इसीलिए दूसरी बार अदालत ने मुदाखलत करते हुए इस ट्रायल को पहले स्टे ऑर्डर दिया इसके ऊपर, और अब सारी कार्रवाई जो 14 दिसंबर के बाद जितने गवाहान को बुलाया गया, जितनी गवाहियाँ हुई, वो सारी कालअदम करार दे दी गई हैं। तो अब दोबारा से ट्रायल 14 दिसंबर के बाद की पोजीशन से शुरू होगा। तो देखते हैं, आपको अपडेट करता रहूँगा। अभी ज़रा टिकटों की तकसीम वाले मामलात को मैं ज़रा देख लूँ, अगर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो आपको उसके ऊपर भी लेटर अपडेट कर दूँगा। अभी तक के लिए इतना ही, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।